हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं psl final match की, जो कि खेला जाएगा Multan Sultans vs Peshawar Zalmi के बीच में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे दोनों टीमों के परफॉर्मेंस कैसे क्या चल रहे थे इस पीएसएल में, प्लेयर्स के क्या रिकॉर्ड हैं, कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, किनको आपको लेना है, किनको छोड़ना है। dream11 पे थोड़ा सा क्रेडिट इशू ज़रूर है, तो उसको कैसे मेंटेन करना है और सेफ खेलने के लिए आपको किस साइड पर खेलना है, तो सब कुछ आपको पता पड़ेगा। जो लोग bat ball eleven my five eleven पे खेलते हैं तो उनको bat ball my five eleven की भी टीम दी जाएगी और बाकी जो dream11 पे खेलते हैं उनको dream11 की टीम भी दी जाएगी। हालांकि मैच थोड़ा सा रिस्की रहेगा dream11 पे। तो सबसे पहले बात करेंगे आ, स्टैट्स की, दोनों टीमों के क्या कुछ स्टैट्स हैं। बट ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपने अभी तक टेलीग्राम पे हमें ज्वाइन नहीं किया तो आप काफ़ी कुछ मिस कर रहे हैं। कल के मैचेस में भी हमने काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया और हमारी इंग्लैंड वर्सेस श्रीलंका की जो टीम थी वो अनबीटेबल थी हर प्लेटफॉर्म पे। इवन 1000 मेंबर की जो मिनी ग्रैंड लीग्स होती हैं उसमें भी उसकी रैंक 1 से लेके 5 तक रही है अलग अलग कॉन्टेस्ट में। सो ये टीम बहुत ही अच्छी गई है और 617 पॉइंट में I think कोई हेड टू हेड मैच ऐसा नहीं होगा जिसमें आप विन नहीं करे होगे। हर मैच 100% रिजल्ट इस टीम का रहा है। सो आपको टेलीग्राम से जुड़ना है अगर आप भी विन करना चाहते हैं, और जुड़ने के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए हुए हैं, उन लिंक के थ्रू आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं dream11 playing 11 official. इसमें आपको कोई स्पेस नहीं देना है और dream11 playing 11 official की स्पेलिंग ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। कोई कोई चैनल्स यहाँ पे फेक भी बनते हैं, इसमें अंडरस्कोर होता है, ऑफिशियल 1 हो जाता है, 2 हो जाता है, बट ये हमारा वैलिड चैनल है। इसी चैनल को ज्वाइन करना है जिसमें 87,000 के आसपास सब्सक्राइबर हैं। बस यही यही को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी। तो इस मैच से रिलेटेड डिटेल्स देखते हैं। Fantasy Xpress dot com website पर अगर आप जाएंगे तो आपको स्टैट्स वगैरह मैं अपडेट कर दूंगा, जो मैंने अभी कर दिया अपडेट, और अपडेट होने के बाद आप इसको एक बार फिर से चेकआउट कर लीजिएगा। तो पाकिस्तान सुपर लीग का फाइनल का मुकाबला है जो कि शेख ज़ायद स्टेडियम में खेला जाएगा। अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में दो मैचेस खेले जा चुके हैं, एक मुल्तान सुल्तान्स ने विन विन किया है और एक पेशावर ज़ालमी ने विन किया है। आखिरी मैच में आप देख सकते हैं सोहेल तनवीर का परफॉर्मेंस अपनी टीम के लिए बहुत तगड़ा था और वहाब रियाज का भी परफॉर्मेंस बहुत तगड़ा था। ये प्लेयर्स कुछ ऐसे हैं जो आप जीएल में भी इस मैच में ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा हम बात करें कुछ डिटेल्स की तो टाइमिंग यहाँ पे होगी 9:30 पीएम इंडियन टाइम के हिसाब से ये मैच खेला जाएगा 9:30 बजे शेख ज़ायद स्टेडियम में। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो चेजिंग के लिए बहुत बेटर पिच है, क्योंकि इवनिंग वाला मैच है और इवनिंग वाले मैचेस में सेकंड इनिंग में ड्यू आता ही आता है। सो ड्यू आने के काफ़ी चांसेस हैं और आएगा ही, तो ड्यू आएगा तो सेकंड इनिंग के बॉलर्स को थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है, खास करके स्पिनर्स को। तो ऐसे में सेकंड इनिंग में बैटिंग बहुत अच्छी होगी, यानी कि जो फर्स्ट बैट करेगा वो थोड़ा सा डिसएडवांटेज में रहेगा और जो भी मेरे हिसाब से टीम टॉस विन करेगी वो चेजिंग ही लेगी, ठीक है। तो चेजिंग ही करेगी, आप उसी हिसाब से अपनी टीम को सेट कीजिएगा, उसी को थोड़ा सा फेवरेट मान के चलिएगा। तो पिच रिपोर्ट ये है, 180 के अराउंड एक्सपेक्टेड यहाँ पे स्कोर रहेगा। और अगर फर्स्ट बैट करती है कोई भी टीम तो थोड़ी सी डिसएडवांटेज में रहेगी और सेकंड बैटिंग थोड़ी सी बेटर रह सकती है। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो मुल्तान सुल्तान ने पाँच मैचेस विन करे हैं और पेशावर ज़ालमी ने तीन मैचेस विन करे हैं, तो हेड टू हेड में मुल्तान सुल्तान थोड़ी सी आगे है। मैक्सिमम रन्स की बात करें तो मुल्तान सुल्तान के 193 हैं, पेशावर के 197 हैं। Minimum runs 124 Multan Sultans, Peshawar 123। Last head to head match between Multan and Peshawar, तो ये खेला गया था इक्कीसवां मुकाबला psl 2021 का, जो 13 जून को खेला गया था 2021। पेशावर ज़ालमी ने उस मैच में एक सौ छियासठ पे सात विकेटें खोई थी, जिसमें हैदर अली ने अट्ठाईस रन लगाए थे, पैंतीस रन कामरान अकमल के थे, मलिक फ्लॉप रहे थे, मिलर ने बाईस रन लगाए थे, पॉवेल ने चार रन बनाए थे, रदरफोर्ड ने छप्पन रन की पारी खेली थी। इसके अलावा फेबियन एलन विकेटलेस रहे थे उस मैच में, वहाब रियाज भी विकेटलेस थे, उमेद आसिफ भी विकेटलेस थे, इमरान एक विकेट ले गए थे और इरफान एक विकेट ले गए थे। मुल्तान सुल्तान ने 167 फॉर 2 बनाए थे, इस मैच को विन किया। मसूद ने चौदह रन लगाए थे, रिजवान ने बयासी रन लगाए थे, शोएब मकसूद ने इकसठ रन, रूसो ने ज़ीरो। और इसके अलावा आप देखें अगर सोहेल तनवीर को कोई विकेट उस मैच में नहीं मिली थी, मुजरवानी को एक विकेट, धानी ने चार विकेट ली थी, इमरान खान शून्य विकेट, इमरान ताहिर शून्य विकेट। तो ये परफॉर्मेंस रहा था दोनों ही टीमों का आखिरी मैच में। इसके बाद बात करते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की, तो आप देख सकते हैं काफ़ी लंबा चौड़ा स्क्वाड है, बट फाइनल के मुकाबले में मेरे हिसाब से कोई चेंज टीम नहीं करेगी, सेम प्लेइंग इलेवन के साथ ही जानी चाहिए। प्लेयर परफॉर्मेंस प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। सबसे पहले मुल्तान सुल्तान की प्लेइंग इलेवन देखते हैं, तो शान मसूद यहाँ पे ओपन करेंगे मुल्तान सुल्तान के साथ की टीम से, रिजवान के साथ ये ओपन करेंगे। मसूद की बात करें तो मसूद के परफॉर्मेंसेज थोड़े से इनकंसिस्टेंट इस सीज़न रहे हैं और ओवरऑल रिकॉर्ड भी इनका इतना अच्छा नहीं है। चौबीस का इनका बैटिंग एवरेज बनता है और रिसेंट फॉर्म देखें तो पच्चीस, fifty nine, zero, seventy three, fourteen, one, do not bat, सत्ताईस, तीन, ये इनके आखिरी कुछ पीएसएल मैचेस के परफॉर्मेंस है जिसमें मोस्ट रिसेंट पच्चीस है। इसके अलावा सामने वाली टीम के खिलाफ जब ये खेलते हैं पेशावर ज़ालमी के खिलाफ तो चौदह, अट्ठाईस, आठ, ये तीन मैच का इनका परफॉर्मेंस है। तो ज़्यादा कुछ इनसे एक्सपेक्टेशन रहेगी नहीं, आप यही मान के चलिए बीस पच्चीस के आसपास एक्सपेक्टेशन रहेगी। मोहम्मद रिजवान सैंतीस का बैटिंग एवरेज है और इस टूर्नामेंट के सबसे बढ़िया बल्लेबाजों में से एक है। रिसेंट फॉर्म देखें तो पिछले दो तीन मैचेस से थोड़े से फ्लॉप जा रहे हैं, zero, twenty six, fifteen, twenty one. उसके पहले देखिए पीएसएल में eighty two not out, twenty nine, sixty six, forty three, seventy six, forty one, यानी कि पीएसएल रेज्यूम जब से हुआ है तब से थोड़ा सा फॉर्म इनका बिगड़ा है। उसके पहले दो हज़ार इक्कीस पीएसएल में ही काफ़ी बढ़िया कर रहे थे, बट बड़े प्लेयर हैं, कभी आप इनको छोड़ने की मत सोचिएगा, क्योंकि एक तो विकेट कीपिंग से आपको काफ़ी पॉइंट देते हैं, कई कैचेस पकड़ते हैं, स्टंपिंग करते हैं, हर मैच में ही करते हैं, और आप देखोगे उसी से आपको बीस पच्चीस एक्स्ट्रा पॉइंट मिल जाते हैं। उसके बाद बैटिंग में अगर ना भी चलें तो भी काम हो जाता है। तो रिजवान जो है वो आपको ज़रूर लेने हैं, बड़े प्लेयर हैं, बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। देखिए बैटिंग एवरेज भी कैरियर का सैंतीस है।
अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। आखिरी में कुछ मैचेस में देखें तो मिनिमम स्कोर 32 का, एक बार बैटिंग नहीं आई, बाकी टाइम देखिए अच्छा कर रखा है। बैटिंग नहीं आई तो उस टाइम शायद बहुत नीचे खेल खेले होंगे, बट एज एन ओपनर देखें तो मेरे हिसाब से मिनिमम 30 प्लस स्कोर आपको इस मैच में ये करके देंगे, 30 से 80 तक जा सकते हैं रिजवान। और इसके अलावा विकेट कीपरिंग तो बोनस है। इसके बाद आते हैं शोएब मकसूद, जो टेक्निकली ज़्यादा बेटर बैट्समैन है, 29 का बैटिंग एवरेज है और इस सीज़न पीएसएल में बहुत ही तगड़ा फॉर्म इनका चल रहा है और रिसेंट फॉर्म आप इनका देख ही सकते हैं, हर दूसरे मैच में अच्छा कर रहे हैं, 59, 12, 60, 5, 61, 31, 2, 34 not out. तो कंसिस्टेंटली रन्स कर रहे हैं टीम के लिए, इनका चलना बहुत ज़रूरी है अगर आज मुल्तान सुल्तान को विन करना है तो। सामने वाले टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है, पिछले चार मैचेस में देख सकते हैं इकसठ, छत्तीस, पिचासी, इक्कीस, ठीक है। तो पिछले चार मैचेस में अच्छा करे हैं और जो लोएस्ट स्कोर है वो इक्कीस का है, जो हाईएस्ट स्कोर है वो इकसठ का है, इकसठ नहीं पिचासी का है। दो बार आप देख सकते हैं फिफ्टी प्लस स्कोर करा है पोजीशन के खिलाफ और बाकी दो टाइम एवरेज से अच्छा ही परफॉर्म किया। तो शोएब मकसूद जो है ये भी आपके लिए वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। इसके बाद आएंगे जॉनसन चार्ल्स या रली रूसो, दोनों में से कोई भी बैटिंग करने आ सकता है, चार पाँच पे दोनों खेलते हैं और थोड़ा बहुत बैटिंग ऑर्डर इनका स्विच होता रहता है। देखिए दोनों पे ही ज़्यादा भरोसा नहीं किया जा सकता है, किसी मैच में चार्ल्स चल जाते हैं, किसी में रूसो चल जाते हैं। ये प्लेयर्स ऐसे हैं जिनको जीएल टीम्स में आप ट्राई कीजिए, एक प्लेयर को एक बार में, है ना। जैसे आप जीएल टीम में पिक करते हो, एक एक टीम में जॉनसन चार्ल्स पिक करो, फिर अगली टीम में चार्ल्स की जगह पे रूसो को पिक कर लो। जो लोग जीएल खेल रहे हैं उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है, वो ऐसे टीम बना सकते हैं। एक साथ दोनों को पिक मत करना, एक साथ करना ही नहीं, एक साथ कभी चलते नहीं है, ठीक है। ये एक चलेगा तो दूसरा नहीं चलेगा, दूसरा नहीं चलेगा तो एक चलेगा, या कभी-कभी दोनों ही नहीं चलते हैं। पर ऐसा नहीं होता कि दोनों ही चल जाएं, क्योंकि एक तो बैटिंग पोजीशन थोड़ा सा डाउन है, अपॉर्चुनिटी वाइज देखें तो थोड़े से कम चांसेस होते हैं। नंबर चार पे कौन सा प्लेयर आ रहा है उस पर भी बहुत कुछ डिपेंड होता है, जो फिक्स नहीं होता इनका। सो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। हालांकि वो left hand bat right hand batting batting combination के हिसाब से भी कभी कभी जाते हैं। मान लीजिए एक राइट हैंडेड बैट्समैन यहाँ पे बचा है तो लेफ्ट हैंडर आएगा, या फिर लेफ्ट हैंडर ज़्यादा खेल गया है जैसे ऊपर शान मसूद है तो उसके साथ एक राइट हैंडर आएगा सबसे पहले। तो ये भी थोड़ी सी चीज़ें होती हैं, ठीक है। इनके रिकॉर्ड आप देखिए तो एवरेजेस पच्चीस अट्ठाईस के आसपास के हैं, बढ़िया प्लेयर्स हैं, बट वही अपॉर्चुनिटी वाइज थोड़ा सा डाउन आते हैं। लास्ट मैच में चार्ल्स ने अच्छा किया है, उसके पहले कुछ मैचेस में रूसो ने भी अच्छा किया है, बट रूसो के चलने के चांसेस थोड़े से कम ही लग रहे हैं मुझे, क्योंकि ये performance throughout the PSL उतना अच्छा नहीं कर पा रहे। चार्ल्स का फिर भी ठीक है। खुशदिल शाह की बात करें तो ये भी एक पंट पिक टाइप है, जीएल में कभी-कभी अच्छा परफॉर्म कर दे रहे हैं, यानी कि कह सकते हैं कि टॉप ऑर्डर फ्लॉप होता है तो ये डाउन द ऑर्डर आके सबसे बढ़िया प्लेयर एक निकल के आ रहे हैं। खुशदिल शाह आखिरी मैच में बयालीस लगाया, उसके पहले छः रन है, बीस not out, do not bat, चवालीस not out. तो जब जब मौके खुशदिल शाह को मिल रहे हैं ये परफॉर्म करके दे रहे हैं। अपोजिशन के खिलाफ भी देखिए पिछले चार मैचेस में दो बार परफॉर्मेंस आई है थर्टी फोर्टी थ्री की। तो जो लोग जीएल टारगेट कर रहे हैं वो एक आध टीम में चार्ल्स रूसो ना लेके खुशदिल शाह को भी ट्राई कर सकते हैं, कभी-कभी एक आध दो बार बॉलिंग भी कर लेते हैं खुशदिल शाह। तो जीएल वालों के लिए ये चीज़ बहुत अच्छी है, बट स्मॉल लीग वालों के लिए सारे प्लेयर उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। चार्ल्स फिर भी आप कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं सोहेल तनवीर पे, जो पिछले मैचेस से कुछ मैचेस से फॉर्म में आ चुके हैं। आखिरी बार हमने इनको टीम में भी पिक कर लिया था, लकीली तीन विकेटें इन्होंने निकाली थी आखिरी मैच में। उसके पहले आप देखें तो बहुत ही आप कह सकते हैं पुअर परफॉर्मेंस इनकी तरफ से देखने को मिला था। पाँच छः मैच में लगातार विकेटलेस रहे थे ये सोहेल तनवीर, बट अब फॉर्म में आ चुके हैं और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं जब आती है। लास्टली थोड़ा बहुत आप कह सकते हैं हिटिंग विटिंग करने आ जाते हैं जब इनके ज़्यादा विकेट गिर जाते हैं टीम के, तो एक आधी ओवर इनके पास मुश्किल से बचता है खेलने के लिए, तो उसमें एक्स्ट्रा मार्जिन आपको दे सकते हैं, पाँच दस रन एक्स्ट्रा एडअप कर सकते हैं। साथ ही साथ बॉलिंग भी ठीक ही कर ले रहे हैं और कभी कभी डेथ में भी उन्नीसवां ओवर डाल लेते हैं। तो सोहेल तनवीर ओवरऑल आप टीम में पिक कर सकते हैं। उतना कॉन्फिडेंट तो इन पे नहीं हूँ मैं, बट फिर भी थोड़ा सा फॉर्म वापस आया है, उसका हमें फ़ायदा उठाना है। इसके बाद आते हैं ब्लेजिंग मुजरबानी, डेथ में भी गेंदबाजी कर लेते हैं और बहुत अच्छे प्लेयर हैं, हर मैच में एक दो विकेटें आपको निकाल के देंगे ही। और वैसे भी आपको पता है इस टीम की बॉलिंग बहुत अच्छी है, यहाँ पर शाहनवाज धानी है, इमरान खान है, तो प्रेशर अलग ही बना रहता है बैट्समैन पे, ठीक है। तो कोई भी बॉलर आए विकेटें मिलती ही हैं। ब्लेजिंग ने लास्ट मैच में तीन विकेटें निकाली, उसके पहले एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, हर मैच में विकेट निकाली है। अच्छा प्लेयर है, अपोजिशन टीम के खिलाफ भी एक विकेट निकाली है और जिम्बाब्वे का सबसे बढ़िया प्लेयर भी है बॉलिंग में अगर आप देखें तो। डेथ में वहाँ पे बॉलिंग करते हैं और लगभग सबकी प्रायोरिटी सबसे पहले यही होते हैं वहाँ से पिक करने के लिए बॉलिंग में। इसके बाद हम बात करते हैं शहनवाज धानी की, right arm medium fast bowler, death में गेंदबाजी कर लेते हैं। दस मैच में टोटल बीस विकेट निकाल चुके हैं, बहुत ही अच्छे फिगर्स हैं इनके पीएसएल में। रिसेंट फॉर्म देखें तो आखिरी मैच में विकेट नहीं मिली और एक बार और इनको विकेट नहीं मिली थी, बट उसके बाद जब इनको विकेटें मिली हैं कुछ मैचेस में तो तीन विकेटें, चार विकेटें, दो विकेटें, वन चेज में विकेटें निकालते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ दो मैचेस में ही छः विकेटें निकाली, यानी कि जीएल में बहुत अच्छे ऑप्शन रहेंगे आज कैप्टनसी अगर फर्स्ट बॉलिंग होती है तो शाहनवाज धानी, और स्मॉल लीग में तो आपको पिक करना ही है। इसके बाद आते हैं इमरान खान, कभी कभी डेथ में इनका भी एक आखिरी ओवर हो जाता है। बासठ मैच में अड़सठ विकेटें निकाली हैं टोटल। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, बहुत ख़राब नहीं बोल सकते आप इसको। पिछले छः मैचेस में एक बार ये विकेटलेस रहे, बाकी टाइम हर बार इन्होंने विकेट निकाली है और अपोजिशन टीम के खिलाफ इनको विकेट नहीं मिली है, एक मैच ही खेला है। इसके बाद आते हैं Imran Tahir, right arm leg break bowler. आखिरी कुछ मैचेस में देखें तो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है पीएसएल में, लगभग ज़्यादातर मैचेस में दो विकेटों के आसपास निकाल लेते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा ख़राब है, पिछले पाँच मैचेस में मात्र दो विकेटें निकाल पाए हैं इमरान ताहिर, बट फिर भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फॉर्म अच्छा है, ठीक है। हालांकि अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। एक्स्ट्राज में है उस्मान कादिर, उस्मान कादिर 49 मैचेस में 55 विकेटें इनके नाम पे हैं। ऑल रिकॉर्ड्स देखें तो ये इनका परफॉर्मेंस है, अपोजिशन टीम के खिलाफ इन्होंने एक विकेट निकाली है।
सो गाइस कादिर का फॉर्म भी ठीक ही है, अगर खिलाती है टीम कंसीडर करती है तो आप ट्राई कर, ट्राई कर सकते हैं। पिछले चार पाँच मैचेस में परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, अपोजिशन टीम के खिलाफ भी एक विकेट निकाली है। चलिए अब चलते हैं पेशावर ज़ालमी की टीम पे और देखते हैं यहाँ से कौन से प्लेयर से जो अच्छा कर रहे हैं। पेशावर ज़ालमी की तरफ तरफ से देखें तो हज़रतुल्लाह ज़ज़ई लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन जो है अफगान के, तीस का बैटिंग एवरेज इनका इस फॉर्मेट में चलता है, स्ट्राइक रेट एक सौ अड़तालीस का रहता है। इनका फॉर्म अच्छा चल रहा है। आखिरी कुछ मैचेस से आप देखिए हर बार इन्होंने चेस करा है। ये आप जो स्कोर्स देख रहे हैं ये हर बार चेजिंग के स्कोर्स हैं, 66, 77, 63, यानी कि सेकंड इनिंग में बैटिंग करते हुए हज़रतुल्लाह ज़ज़ई ने स्कोर किया है। और जो आप जीरो देख रहे हैं ये फर्स्ट बैटिंग में इनका एक स्कोर था, यानी कि फर्स्ट बैटिंग का हालांकि एक मैच के बेसिस पे आप कुछ नहीं बोल सकते हैं। हिट और मिस टाइप भी प्लेयर है। मैं आपको बता दूं पिछले मैच में भी शुरुआत में इनका एक कैच ड्रॉप हो गया था, उसके बाद छियासठ रन इन्होंने बना दिए। तो अगर वो कैच ड्रॉप नहीं होता तो ये स्कोर आप यहाँ पे जो देख रहे हो ये काफ़ी कम होता। तो ज़ज़ई जो है वो हमेशा एक रिस्क होते हैं टीम में, या तो वही मान लीजिए पाँच दस रन बनाएंगे या फिर सीधा ये पचास साठ कर देंगे। तो अगर पॉसिबल हो तो इनको टीम में आप ज़रूर पिक कर लीजिएगा। मैं ये नहीं बोलूँगा ये इस बार भी परफॉर्म करेंगे, क्योंकि इनका थोड़ा सा नेचर ही अटैकिंग है और अगर शुरुआत में एक आध कैच ड्रॉप हो गया, एक आध रन आउट वगैरह बच गए तो फिर ये अच्छा कर देते हैं, ठीक है। तो वही है, थोड़ा सा लक पे डिपेंड करता है ज़ज़ई का परफॉर्मेंस, बट ओवरऑल ठीक प्लेयर हैं, ले सकते हैं। Kamran Akmal wicket keeper batsman, team में पिक करना चाहिए, टेक्निकली काफ़ी स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, एवरेज सत्ताईस का, स्ट्राइक रेट एक सौ चौंतीस का है। रिसेंट फॉर्म देखें तो पिछले दो मैचेस से अच्छा नहीं कर रहे, बट इन दो मैचेस में भी आपने देखा होगा कि विकेट कीपिंग के आपको काफ़ी पॉइंट दिलाए थे, कैचेस वगैरह स्टंपिंग वगैरह के अच्छे पॉइंट दिलाए थे। तो कामरान अकमल भी आपके लिए गारंटी होते हैं कि विकेट कीपिंग से आपको एक्स्ट्रा पॉइंट देंगे, प्लस बैटिंग से तो आपको पता ही अच्छा खेल लेते हैं। सो इनको पिक कर सकते हैं। आखिरी दो मैचेस जो अपोजिशन टीम के खिलाफ भी हैं उसमें भी तीस पैंतीस रन लगा रखे हैं, तो एक वाइस कैप्टनसी के ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन बन जाते हैं। इसके बाद आते हैं जोनो वेल्स, 104 मैचेस में एवरेज इनका चौंतीस का है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, स्ट्राइक रेट एक सौ बाईस का है। हालांकि पिछले मैच में काफ़ी तेज़ खेले थे, पचपन रन बनाए थे और चौकों छक्कों की बात करें तो लगभग ज़ज़ई के बराबर ही इन्होंने चौके छक्के लगाए थे। स्कोर आप देख सकते हैं दोनों के अलग अलग हैं, यानी कि यहाँ पे ग्यारह रन ज़्यादा हैं ज़ज़ई के जोनो वेल्स से, बट जोनो वेल्स ने चौके छक्के जो थे वो लगभग बराबर लगाए थे ज़ज़ई से, ज़ज़ई के बराबर ही लगभग, ठीक है। और रिसेंट फॉर्म देखें जोनो वेल्स का तो ठीक ठाक है और मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया पिक हो सकते हैं। राइट हैंडेड बैट्समैन, मुल्तान को कभी हालांकि फेस नहीं करा, बट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अच्छा करते हैं। साढ़े आठ क्रिकेट में आपको dream11 पे मिलेंगे, आप पिक कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं शोएब मलिक। मलिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक दो बार बॉलिंग कर लेते हैं, right arm off break bowler हैं, तो लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ इनको यूज़ करा जाता है, शुरुआत में बॉलिंग इनसे करा ली जाती है अगर सामने टीम में लेफ्ट हैंडर्स होते हैं तो। तो शोएब मलिक आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इसके अलावा बैटिंग भी ये अच्छी कर रहे हैं, पिछले कुछ मैचेस से देखें तो बत्तीस, तीस, अड़सठ ये तीन मैचेस के परफॉर्मेंसेज इनके रहे हैं और हर मैच में अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से भी खेला है और आउट भी नहीं हुए, क्योंकि आप देखिए लगातार तीन मैचेस तक ये आउट हुए थे, बहुत जल्दी आउट हुए थे। तो एवरेज अच्छा है, कैरियर का एवरेज अच्छा है, रिसेंट फॉर्म भी आप देखिए एवरेज के हिसाब से है, सो आपको पिक कर लेने चाहिए, ठीक है। बॉलिंग तो एक्स्ट्रा एडवांटेज है, ज़्यादा हालांकि इनको विकेटें मिली नहीं है बॉलिंग में, ये चीज़ भी थोड़ा सा गौर कीजिएगा। अपोजिशन के खिलाफ भी रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है। इनके पास ऑप्शन में इमाम उल हक भी है, मैं आपको बताऊँ, नीचे अभी एक्स्ट्राज में आपको दिखाऊंगा, उनके रिकॉर्ड बहुत अच्छे हैं, हो सकता है शायद उनको एक आध मैच में इस मैच में मौका मिल जाए।
रदरफोर्ड की बात करते हैं 59 मैचेस में तेईस का बैटिंग एवरेज, रिसेंट फॉर्म इनका उतना अच्छा नहीं है क्योंकि बैटिंग में बहुत नीचे आते हैं, बट जब जब मौका इनको मिलता है पॉवेल के मुकाबले ये ज़्यादा बेटर हैं। जैसे मैं आपको बता रहा था जॉनसन चार्ल्स जो है वो रूसो से थोड़ा सा बेटर कर लेते हैं, वैसे ही शिरफेन रदरफोर्ड जो हैं वो रोवमैन पॉवेल से थोड़ा सा बेटर कर लेते हैं। तो जो लोग जीएल वगैरह खेलते हैं अगर वो लेना चाहते हैं कोई मिड ऑर्डर बैट्समैन जिसपे वो रिस्क खेलना चाहते हैं तो रदरफोर्ड एक अच्छे पिक हो सकते हैं। ये आप देख सकते हैं जब जब मौका मिला है इन्होंने उसको कैपिटलाइज करा है। 56 रन्स की पारी, 46 रन्स की पारी, 36 रन्स की पारी। वहीं अगर हम पॉवेल की बात करें तो एक तैंतालीस not out है, उसके अलावा परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा ख़राब है और थोड़ा सा बाद में भी बैटिंग करने आते हैं कभी कभी रदरफोर्ड के बाद। इसके बाद आते हैं अमाद भट्ट, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर लेते हैं अमाद भट्ट। तिरपन मैचेस में 150 का स्ट्राइक रेट, एवरेज 15 का है। बैटिंग में हालांकि ज़्यादा इनसे एक्सपेक्ट मत कीजिए, बहुत नीचे आते हैं तो कभी कभी बैटिंग नहीं आ पाती, तो most of the time batting नहीं आ पाती है। बट बॉलिंग में काफ़ी अच्छे स्टैट्स हैं, तिरपन मैच में अड़सठ विकेटें हैं। रिसेंट फॉर्म भी इनका ठीक चल रहा है। आखिरी मैच जो अपोजिशन टीम के खिलाफ किया उसमें इन्होंने बॉलिंग नहीं करी थी, उसके पहले चार विकेटें निकाली थी। तो इनका पुराने पीएसएल मैच का परफॉर्मेंस है, बट अच्छे पिक रहेंगे जीएल के लिए, काफ़ी बढ़िया पंट पिक रहेंगे। अगर लेना चाहें तो ले सकते हैं। फर्स्ट बॉलिंग होती है तो मैं भी अपनी टीम में इनको ले सकता हूँ, सेकंड बॉलिंग में हालांकि शायद नहीं लूँगा। वहाब रियाज की बात करें तो टू सेवेंटी फोर मैचेस में तीन सौ सत्ताईस विकेटें हैं। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं। हालांकि सामने वाले टीम के खिलाफ रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट फिर भी रिसेंट फॉर्म को देखें तो आपको मेरे हिसाब से इनको टीम में पिक करना चाहिए। उमेद आसिफ की बात करते हैं, right arm medium fast bowler, आखिरी मैच में काफ़ी कॉस्टली साबित हुए और तीन ही ओवर इनसे करवाए गए, हालांकि दो विकेट ले गए थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो, दो आखिरी दो मैचेस से दो दो विकेटें निकाल रहे हैं। उसके पहले तीन मैचेस तक ये विकेटलेस गए थे। रिसेंट फॉर्म इनका सामने वाली टीम के खिलाफ उतना अच्छा नहीं है, चार मैच में तीन विकेटें हैं। हालांकि फिर अगर आप ऐसे अगर वहाब रियाज का भी रिकॉर्ड देखें तो पिछले छः मैचेस में मात्र चार विकेट हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ। तो अपोजिशन टीम के खिलाफ ये ज़्यादा विकेटें ले नहीं, ले नहीं पाते हैं और यहाँ पे आप ये चीज़ नोटिस कर सकते हैं। इसके बाद आते हैं मोहम्मद इमरान, पिछले मैच में चार ओवर करे बट कोई खास रिकॉर्ड इनके हैं नहीं, हर बार एक आध विकेट के आसपास ले जा रहे हैं, तो उतना ही आप इनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है, तो मेरे हिसाब से तो एवरेज पिक ही रहेंगे। इरफान एक काफ़ी बढ़िया पिक है लेने के लिए अगर आप लेना चाहें। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छे चल रहा है, अपोजिशन टीम के खिलाफ दो मैचेस में दो विकेटें निकाले हुए हैं, तो इरफान को आप चाहें तो अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद एक्स्ट्राज में इनके पास हैदर अली हैं, समीन गुल हैं, अबरार अहमद हैं और इमाम उल हक हैं, जिनको शायद टीम मौका चाहे तो दे सकती है। जिसमें इमाम उल हक के रिकॉर्ड्स मुझे थोड़े से बेटर लगे, इसलिए मैं इनके बारे में आपको बता रहा हूँ। चौंतीस का बैटिंग एवरेज है इनका। रिसेंट फॉर्म पीएसएल में उतना अच्छा नहीं चल रहा, पिछले तीन मैचेस से लगातार फ्लॉप जा रहे हैं, बट अपोजिशन टीम के खिलाफ आप देख सकते हैं चारों मैचेस में परफॉर्मेंस अच्छी रही है, यानी कि चार मैच फेस करे हैं और चारों ही मैचेस में इनका स्कोर जो है वो थर्टी नाइन के अबव रहा है, थर्टी नाइन से फिफ्टी सिक्स तक इन्होंने स्कोर करा है।
वही है कि फॉर्म साथ नहीं दे रहा है, अगर टीम चाहे ट्राई करना तो इमाम को as a punt pick try कर सकती है, और अगर ये खेलते हैं तो जीएल में आप भी ट्राई कर लेना, क्योंकि आपको पता है कि रिकॉर्ड इसके अच्छे हैं बट फॉर्म साथ नहीं दे रहा है, तो ट्राई करने में क्या हर्ज है। तो ये हो गई बात सारी प्लेयर्स की, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है फैंटेसी टीम बनाने में वो यही होता है कि आपको रिकॉर्ड पता होने चाहिए, इसके बाद आगे तो आप भी टीम बना लोगे, ठीक है। एक आध रिस्क मैं अपनी तरफ से लूँगा, एक आध आप अपनी तरफ से ले लीजिएगा, तो एकदम कॉपी नहीं करना है टीम्स को, मैं अपने हिसाब से टीम बनाता हूँ। आपको अगर लगता है कोई एक आध प्लेयर मैंने गलत लिया है तो आप अपने हिसाब से उसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अपना अपना रिस्क होता है, बट स्टैट्स सबके लिए सेम है। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं स्टैट्स तो सबने देख लिए हैं, अब कौन कैसी टीम बनाता है, कितना रिस्क लेता है, उस पर सब उनकी विनिंग विनिंग डिपेंड करती है, ठीक है। तो चलते हैं हम dream11 पे और देखते हैं हमारी क्या टीम रहती है। बट जिन लोगों ने अभी तक टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो यार, क्योंकि यहीं पर आपको सारे अपडेट्स वगैरह मिलते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हुआ है, लिंक पे बस आपको क्लिक भर करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप हमारे चैनल पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद थर्टी सेकेंड तक रुकिएगा, ठीक है, एकदम से आप एग्जिट मत कीजिएगा। थर्टी सेकंड रुकेंगे तो आपको हमारा चैनल डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। नीचे ज्वाइन का बटन रहेगा, ज्वाइन के बटन पे आपको क्लिक करना है और आप टेलीग्राम से हमारे जुड़ जाएंगे, सारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। बात करते हैं टीम्स की, तो सबसे पहले आपको बताऊं dream11 team थोड़ी सी रिस्की रहेगी, बैट बॉल इलेवन थो-, थोड़ी सी सेफ रहेगी। तो सबसे पहले सेफ टीम ही देख लेते हैं, सेफ टीम क्या रहने वाली है वो देख लेते हैं। सो गाइज ये मेरी एक सेफ टीम है बैट बॉल इलेवन पे जो मैंने बनाई है, एक बार आपको उस, आ, समझा दे रहा हूँ। विकेट कीपिंग सेक्शन में ज़्यादा कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास। रिजवान को आपको पिक करना है, सीधा आपको कैप्टन ठोक देना है। कामरान अकमल को भी पिक करना है, तो ये भी आपको विकेट कीपिंग के अच्छे पॉइंट देते हैं और डिसेंट परफॉर्मेंसेज रहे हैं पीएसएल में, तो दोनों ही प्लेयर्स आपको मेरे हिसाब से लेने चाहिए। और आप चाहें तो वाइस कैप्टन भी कामरान अकमल को बना सकते हैं। अगर वहाब रियाज की फर्स्ट बॉलिंग होती है तो इनको वाइस कैप्टन रख सकते हैं, बट अगर वहाब रियाज सेकंड बॉलिंग करते हैं तो उस कंडीशन में कामरान अकमल को आप वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो आपके ऊपर है, वाइस कैप्टनसी ऑप्शंस काफ़ी हैं, शोएब मलिक भी हैं, बट मेरे हिसाब से उतने अच्छे ऑप्शन शायद ना रहे। कामरान अकमल में फिर भी मेरे को अच्छी खासी फीलिंग आ रही है, तो बाद में मैं चेंज कर सकता हूँ, ये चेंजेस मैं आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। तो ये मेरे दो प्लेयर्स हैं जो मैं विकेट कीपिंग सेक्शन से लूँगा। इसके बाद मैंने यहाँ पे मकसूद को टीम में पिक करा है, टेक्निकली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है मसूद के मुकाबले, तो मकसूद को पहले पिक करूँगा। शोएब मलिक को मैंने टीम में पिक करा है, बॉलिंग कर रहे हैं, बैटिंग में भी काफ़ी अच्छे स्टैट्स हैं और नंबर चार पे आ रहे हैं, बहुत लेट नहीं आते बट फिर भी अच्छे प्लेयर हैं, पिक करने चाहिए। ज़ज़ई को मैंने टीम में जगह दी है क्योंकि हिट और मिस टाइप प्लेयर ज़रूर हैं, बट वही है कि अगर चल गए तो आपकी टीम बर्बाद कर देंगे। तो हमें पता है कि इनका स्कोर दस से लेके पचास साठ तक रहता है, और या तो दस के नीचे या पचास के ऊपर, ये इनका स्कोर रहता है, मीडियोकर स्कोर्स नहीं होते, ठीक है। तो रिस्क पे ही इनको मैं पिक कर रहा हूँ। अब जो लोग यहाँ पे रिस्क ले लें, यहाँ पे उमेद आसिफ वगैरह ले लें, जो हम हर बार कर रहे हैं, हो सकता है इस बार भी मैं करूँ। अगर उमेद आसिफ की टीम की, यानी कि वहाब रियाज की टीम की फर्स्ट बॉलिंग होती है, तो हो सकता है मैं ज़ज़ई को ड्रॉप करके उमेद आसिफ को ही टीम में पिक कर लूँ, जो हम हर बार कर भी रहे हैं, ठीक है। बहुत अच्छी ट्रिक है वो भी, क्योंकि आपको पता है उमेद आसिफ जो है वो डेथ में भी गेंदबाजी कर लेते हैं, एक अच्छे बॉलर भी हैं, विकटें हर बार एक दो लेके जाते ही जाते हैं। ज़ज़ई का वही है कि अगर कैच वैच ड्रॉप इनका नहीं हुआ, कई बार हिट और मिस में यहाँ पे इनके कैचेस ड्रॉप हुए, जिसकी वजह से इनका स्कोर बड़ा हो जाता है। तो ठीक है, हर बार ऐसा नहीं होगा, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। फर्स्ट बैटिंग होती है ज़ज़ई की तो शायद मैं पिक करूंगा, सेकंड में हटा भी सकता हूं, हालांकि सेकंड में रिकॉर्ड ज़्यादा बेटर है। तो इन पर रिस्क रहेगा लोगों का, जो ले, ले पाएगा वही विन कर पाएगा। जोनो वेल्स को हमने टीम में पिक करा है, डिसेंट पिक है साढ़े आठ क्रेडिट में। सोहेल तनवीर को मैंने टीम में पिक करा है, नौ क्रेडिट में काफ़ी बढ़िया पिक है। इसके बाद धानी को हमने टीम में जगह दी है, इमरान ताहिर को लिया है, ब्लेसिंग मुजरबानी को लिया है। इनकी टीम बॉलिंग में वैसे भी काफ़ी अच्छा कर रही है, तो इनके बॉलर्स को छोड़ना मेरे हिसाब से बेवकूफ़ी होगी, इनको आपको पिक करना चाहिए। सारे के सारे विकेट टेकिंग प्लेयर्स हैं सोहेल तनवीर को छोड़ के। हालांकि तनवीर का फॉर्म भी पिछले मैच में वापस आया है, बट फिर भी अगर आप देखें तो सारे के सारे विकेट टेकिंग प्लेयर्स हैं, खास करके अगर हम बात करें धानी की। इसके बाद वहाब रियाज है अपनी टीम से जो सबसे बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं। इनके अलावा तो किसी मैच में उमाद उमैद आसिफ चलते हैं, किसी में कोई और चलता है, but Umaid Asif most commonly Wahab Riaz के साथ परफॉर्म कर रहे हैं। तो अगर लेना ही है तो उमैद आसिफ को इनके साथ ले सकते हैं। तो ये है मेरी टीम यहाँ पे। बैट बॉल इलेवन पे एक बजते हैं शान मसूद। शान मसूद को आप चाहें तो ले सकते हैं टीम में, बट शान मसूद के रिकॉर्ड उतने अच्छे हैं नहीं और कभी चलते कभी नहीं चलते, उस टाइप का उनका गेम प्ले है। तो उससे बेटर है कि मैं यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं उनको पहले पिक कर लूँ। अब अगर आपको शान मसूद लेनी है टीम में तो आप जोनो वेल्स या फिर ज़ज़ई की जगह पे ले सकते हैं, क्योंकि इन प्लेयर्स की भी ज़्यादा कोई गारंटी है नहीं, ये चलेंगे नहीं चलेंगे। मुझे भरोसा ज़्यादा मकसूद पे है, रिजवान पे है, कामरान पे है और शोएब पे है, ठीक है। इन पर भरोसा मुझे नहीं है, मैं क्लियर आपको बोल रहा हूँ। भले पिछले मैच में इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, बट फिर भी मुझे इन पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, ठीक है। खास करके मुझे सही पे भरोसा नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पे चाहें तो शान मसूद को ट्राई कर सकते हैं, हालांकि मसूद भी कोई इतने भरोसेमंद प्लेयर नहीं है, ठीक है। तो रोटेट कर सकते हैं जीएल वगैरह में प्लेयर्स को। बाकी मेरे हिसाब से ठीक टीम है। स्क्रीनशॉट आप एक बार ले लीजिए। बैट बॉल पे भी आप यही टीम लगाइए, बैट बॉल पे तो मैं दिखा ही रहा हूँ, माई फैब पे भी यही टीम लगा सकते हैं। बैट बॉल पे अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं करा तो एफ एक्स कोड लगा के आप ज्वाइन कर सकते हैं। जैसे आप एफ एक्स कोड लगा के ज्वाइन करेंगे आपको फिफ्टी रुपीज़ का साइन अप बोनस मिल जाएगा, plus extra offers give aways वगैरह भी चलते रहते हैं। तो बैट बॉल इलेवन का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सीधा बैट बॉल इलेवन सर्च करो गूगल पे और इस ऐप को डाउनलोड कर लो, एफ एक्स कोड लगा के ज्वाइन कर लो, ठीक है। यहाँ पे कंपटीशन भी कम है, यहाँ पे क्रेडिट का इशू भी नहीं है। तो ये हो गई बात बैट बॉल इलेवन की। अब बात करते हैं हम dream11 team की। सो dream11 पे क्या टीम अभी मैंने बनाई है, तो ये मेरी dream11 team है जो मैंने अभी बनाई है। Captain again Rizwan, vice captain Riaz हैं, बट मैं कामरान अकमल पे भी शिफ्ट कर सकता हूँ। मेरी टीम में मलिक हैं, जोनो वेल्स हैं, मकसूद हैं और मसूद हैं। मसूद और मकसूद दोनों को ले रखा है। मसूद को इसलिए लिया क्योंकि मेरे पास क्रेडिट का इशू नहीं था, तो मैंने ज़ज़ई को ड्रॉप करना पड़ा, मेरे पास कोई और ऑप्शन नहीं था। साढ़े आठ में मसूद मिल रहे हैं और नौ में मुझे मिल रहे हैं ज़ज़ई, और मेरे पास क्रेडिट का काफ़ी शॉर्टेज है और मैं इन बॉलर्स में कॉम्प्रोमाइज़ करूँगा नहीं। वहाब रियाज मेरी टीम में रहेंगे रहेंगे, इमरान ताहिर रहेंगे, ब्लेसिंग मुजरबानी और धानी रहेंगे, और इसके अलावा तनवीर है। यहाँ पे मैं बदलाव कर सकता हूँ अगर आपको क्रेडिट मेंटेन करने हैं। कुछ टॉस कंडीशंस अगर ऐसी बनती हैं कि जिसमें आप ट्राई कर सकते हैं, अमाद भट्ट एक काफ़ी आपको कम क्रेडिट में मिल जाते हैं, तो तनवीर की जगह पे हो सकता है मैं अमाद भट्ट को ले लूँ अगर अमाद भट्ट की फर्स्ट बॉलिंग होती है तो, और फिर यहाँ पे मैं मसूद की जगह पे ज़ज़ई को ले पाऊँगा। तो ये आप एक चेंज कर सकते हैं। एक बार मैं आपको दिखा दूँ कैसे वो चेंज आप करोगे। जो लोग ज़ज़ई को लेना चाहते हैं वो कैसे लेंगे dream11 पे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप एडिट में जाइए, बैटिंग सेक्शन में जाइए, मसूद को यहाँ से हटाइए, ज़ज़ई के लिए हमें चाहिए नौ क्रेडिट, ठीक है। कैसे बनेंगे बताता हूँ। तनवीर को ड्रॉप कीजिए, साढ़े आठ में अमाद भट्ट को लीजिए। अमाद भट्ट बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, बट अगर पेशावर की तरफ से फर्स्ट बॉलिंग करते हैं तो ही आप इनको लीजिएगा, सेकंड बॉलिंग में मत लीजिएगा मेरे हिसाब से, ठीक है। पेशावर की तरफ से फर्स्ट बॉलिंग करें तब ही मेरे हिसाब से ठीक ऑप्शन होंगे। तो ऐसे आपने अमाद भट्ट ले लिए, क्रेडिट सेव हो गए, तो नौ क्रेडिट में यहाँ से ज़ज़ई उठा लिए। अब देखिए टीम वही टीम हो गई जो बैट बॉल इलेवन पे, सिर्फ और सिर्फ एक बदलाव है, सोहेल तनवीर की जगह पे अमाद भट्ट, जो कि एक अच्छा बदलाव है, कोई बहुत बुरा बदलाव नहीं है। सोहेल तनवीर से एक्सपेक्टेशन रहेगी कि डेथ में थोड़े बहुत रन्स बना दें, यानी कि डाउन द ऑर्डर जब बैटिंग करने आते हैं तो पाँच दस रन एक्स्ट्रा बना दें, प्लस एक आध विकेट शायद निकाल लें, ठीक है। अभी जो फॉर्म है, हालांकि लॉन्ग टर्म में फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, अमाद भट्ट का फॉर्म लॉन्ग टर्म में अच्छा है, तो आप ऐसी टीम के साथ भी जा सकते हैं। देखिए सब कुछ टॉस पे डिपेंड करेगा, मेरी कोई टीम फाइनल नहीं होती, मैं टॉस देखता हूँ, मैं पिच रिपोर्ट देखता हूँ, मैं वेदर कंडीशंस देखता हूँ, ये तीन चार चीज़ें देखने के बाद मैं टीम में बदलाव करता हूँ, ठीक है। तो ये टीम भी बहुत अच्छी है, बहुत तगड़ी है, ठीक है। आप इसके साथ भी जा सकते हैं और उसके साथ भी जा सकते हैं जो मैंने पहले आपको बताई थी, जिसमें मैंने शान मसूद को लिया था और सोहेल तनवीर को लिया था, और इसमें मैंने अमाद भट्ट को लिया है और ज़ज़ई को लिया है। तो सब कुछ टॉस कंडीशंस पे डिपेंड करेगा, हो सकता है मैं उमैद आसिफ को भी ले लूँ और हो सकता है मैं अमाद भट्ट के साथ भी जाऊँ, ठीक है। तो सब कुछ डिपेंड इसी पे करेगा। सो गाइस अब वीडियो को करते हैं ख़त्म। काफ़ी लंबा वीडियो हो गया बट बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव था, इन्फॉर्मेटिव था। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसको आप एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे रेड कलर का आपको बटन दिख रहा है, और हो सके तो इस वीडियो को आगे अपने फ्रेंड्स साथ शेयर कर दीजिएगा। Okay guys, bye, best of luck.